नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Vibhor Allahabadi है और आपका स्वागत है मेरे चैनल Property Mind में। आज हम चलेंगे फ्रेंड्स sector 35 Rohini और देखेंगे वहाँ कौन कौन से डायमेंशंस के plots हैं और क्या वो अच्छी डेस्टिनेशन है हमारी इन्वेस्टमेंट के लिए। तो मेरी वीडियो में लास्ट तक जरूर बनिए रहिएगा दोस्तों, और इसे शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अब हम तैयार हो जाते हैं, अपने प्रिकॉशंस लेते हैं और फिर चलते हैं अपनी sector 35 की तरफ। ये लगा लिया हमने अपना मास्क और ये हमने ले लिया सैनिटाइजर। अब हम हो चुके हैं पूरे रेडी दोस्तों, तो आइए चलते हैं अपनी डेस्टिनेशन की तरफ। अब हम sector 35 Rohini में आ चुके हैं दोस्तों, और यहाँ पे टोटल 3 पॉकेट्स हैं जो कि हैं A1, A2 और C1। और एट प्रेजेंट जो हम खड़े हैं दोस्तों वो खड़े हैं A2 pocket में। तो आप सबसे पहले आप 35 सेक्टर का लेआउट देख सकते हैं दोस्तों, जो कि आपकी स्क्रीन पे आएगा। और अब हम आपको बताते हैं कि यहाँ पे क्या क्या डेवलपमेंट हो चुकी है। सबसे पहले तो आप देखिए जहाँ पे हम खड़े हैं वहाँ पे सारी की सारी रोड बन चुकी है दोस्तों। और लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप मेरे देखेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी पोल्स भी लग चुके हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन भी आप ये समझ लीजिए, अगर कोई यहाँ पे आज की डेट में रहना चाहता है तो उसको ईजिली अवेलेबल हो सकता है। On the other hand sewerage यहाँ पे बन चुकी है, सीवरेज लाइन पूरी डल चुकी है। और मेरे सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे LIG flats हैं फ्रेंड्स, जहाँ पे लोगों ने रहना स्टार्ट कर दिया है। तो इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के अगर एज अ रूप हम इसे देखते हैं तो ये बहुत ही अच्छी इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन हो सकती है दोस्तों। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम आपको बताना चाहेंगे इसमें, इस पॉकेट की खासियत जो है वो ये है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 32 मीटर्स और 60 स्क्वायर मीटर्स के प्लॉट हैं। और 32 मीटर्स की रेंज जो हमारी स्टार्ट हो जाती है वो स्टार्ट हो जाती है अराउंड 20 लाख रुपीस से, जो कि सर्कल रेट से भी कम है। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इस पॉकेट का लेआउट आपकी आएगा। जैसे कि हम आपसे सर्कल रेट की बात कर रहे थे दोस्तों, वो है 72,000 रुपीज़ पर स्क्वायर मीटर का, जो कि गवर्नमेंट रेट है। और अगर आप उसको 32 स्क्वायर मीटर से कैलकुलेट करते हैं तो वो आता है 22.5 लाख रुपए। मतलब कि जो भी आप रजिस्ट्री करवाएंगे वो 22.5 लाख रुपए की रजिस्ट्री होगी। और आप आज देख सकते हैं वो जो प्लॉट है वो हमें मिल रहा है मात्र 20 लाख रुपए में। तो ये 2.5 लाख रुपए अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप फर्स्ट डे अर्न कर सकते हैं दोस्तों। ऑन the other hand अगर आप 60 स्क्वायर मीटर की बात करते हैं तो 60 स्क्वायर मीटर के जो रेट्स हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं 40 लाख रुपीस से, and it goes up till 60 lakh rupees depending on the location और किस जगह वो लाई करता है। और 60 स्क्वायर मीटर्स का अगर आप सर्कल रेट के हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों तो वो बैठेगी 42 lakh rupees 31,000। And this 42,31,000 rupees इसमें जो है 2,31,000 रुपये आप गेन कर सकते हैं by investing in 60 square metre plots, जो कि मैंने आपको बताया था कि सिर्फ और सिर्फ 40 लाख रुपए का है। अब हमारी tip of the day friends, जिसमें हम आपको बताएंगे कि कौन सी पॉकेट सबसे अच्छी है इन्वेस्टमेंट के लिए, सो that आपको अच्छा अप्रिसिएशन मिल सके। तो यहाँ पे जो जैसा कि हमने आपको बताया था 3 पॉकेट्स हैं, A1, A2 और C1। तो बेस्ट पॉकेट जो है इन्वेस्टमेंट के लिए वो A1 और A2 है फ्रेंड्स।
अगर आप कंपेयर करते हैं तीनों को तो A1 और A2 as compare to C1 बहुत अच्छी हैं, because C1 में अभी कुछ ऐसी लैंड है जो कि अभी तक गवर्नमेंट ने एक्वायर नहीं करी है, जहाँ पे कि plots नहीं कट पाए हैं। और दूसरी चीज़, यहाँ पे LIG flats की कंस्ट्रक्शन ज़्यादा हुई हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पे प्लॉट जो हैं वो कम है और उनके रेट्स भी कम है। तो ये कुछ ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से plots के रेट जो हैं यहाँ पे C1 में कम है। बट अगर ओवरऑल एप्रिसिएशन की बात करें हम तो A1 और A2 pocket सबसे अच्छी हैं, because यहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ पे पीछे जो कॉलोनी है वो बस चुकी है फ्रेंड्स। ये A1 और A2 की कॉलोनी नहीं है, मैं आपको क्लियर कर दूं, ये जो कॉलोनी है उसके बैक साइड में पड़ती है। तो आप समझ सकते हैं कोई भी बसावट अगर आएगी तो A1 और A2 में सबसे पहले आएगी दोस्तों। तो मेरे हिसाब से आपको इन दोनों पॉकेट्स में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। और अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए इच्छुक हो तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर स्क्रीन पे गिवन है दोस्तों, और आप नीचे भी देख सकते हैं Property Mind मेरा चैनल है फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो kindly like it, share it और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, so that time to time मैं आपको और भी अपनी वीडियो शेयर कर सकूं। और नेक्स्ट वीडियो जो हम अपनी बनाएंगे वो बनाएंगे sector 36 rohini की। So tune in to my channel और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much.